Hello folks, welcome to LoopLearnings. और, अ, आज बनाएंगे हम रिपोर्ट्स। हम कंटिन्यू करेंगे, जैसे आपको पता है कि पिछले वीडियो में भी मैंने रिपोर्ट्स, अ, स्टार्ट कर दी हैं, हमने इनवॉइस बनाई थी और इस वीडियो में हम, अ, कंटिन्यू करेंगे रिपोर्ट्स, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है किसी भी एप्लीकेशन का। और एक्सेस की रिपोर्ट्स तो ज़बरदस्त होती हैं, तो आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, आप अपनी बेस पे, अपनी रिक्वायरमेंट की बेस पे रिपोर्ट को बना सकते हैं। सो आज हम दो रिपोर्ट्स बनाएंगे इस वीडियो में, मैं डेमोन्स्ट्रेट करूंगा। एक रिपोर्ट हम बनाएंगे जिसमें मैं डेमोन्स्ट्रेट करूंगा कि अगर एक कोई भी आइटम है, स्टॉक आइटम है, वो आउट ऑफ स्टॉक होने जा रहा है, तो एक रिपोर्ट आनी चाहिए जो रन कर सकते हैं लोग और उनको पता चले कि अच्छा ये स्टॉक हमने ऑर्डर करना, सो उसको वो देख के ऑर्डर कर सके। तो ये एक रिपोर्ट बनाएंगे। दूसरा, हम दूसरी जो रिपोर्ट बनाएंगे वो बनाएंगे डेली सेल रिपोर्ट, ठीक है, कि अगर किसी ने देखना है, मैनेजर ने या आपने या सुपरवाइजर ने या आपके किसी यूज़र ने जिसके लिए आप एप्लीकेशन बना रहे हैं कि हमारी डेली सेल कितनी हुई है, तो वो, अ, डेट सेलेक्ट करे और उसको बटन के ऊपर क्लिक करें और रिपोर्ट जनरेट हो जानी चाहिए डेली सेल की। तो ये दो रिपोर्ट्स हम बनाने वाले हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर एंड तक वीडियो देखिए, और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो वेलकम, अगर आप वापस आ रहे हैं तो welcome back. In any case make sure कि आप सब्सक्राइब करें चैनल को, बेल का आइकन हिट करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं। तो चलिए बनाते हैं next report, two reports actually, और हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सो, सबसे पहले मैं क्या काम करूंगा, ये रिपोर्ट को मैं करूंगा कॉपी और फिर मैं करूंगा पेस्ट, और अब हम इसका नाम चेंज करेंगे और हम नाम रखेंगे। सबसे पहले तो हमने out of, out of stock alert, ठीक है। सो ये हमने एक, अ, रिपोर्ट बनानी है। याद आना कि मैंने अभी बताया था आपको कि हम एक ऐसी रिपोर्ट बनाएंगे जो अलर्ट देगी या जो रिपोर्ट रन कर सकते हैं लोग और देख सकते हैं कि कौन सा स्टॉक, अ, आउट ऑफ स्टॉक होने वाला है। अब हम जाएंगे रिपोर्ट डिज़ाइन पे और ये सारा जो है टेक्स्ट बॉक्सेस वगैरह ये सब हम करेंगे डिलीट, और इवन इसका जो डेटा, अ, रिकॉर्ड सोर्स है इसको भी हम करेंगे डिलीट। तो हमारे पास आ, आ गई एक ब्लैंक रिपोर्ट। सबसे पहले इसका मैं टेक्स्ट, अ, सॉरी लेबल चेंज कर लेता हूँ, और क्योंकि ये रिपोर्ट है out of stock alert, so हम ये रिपोर्ट बना रहे हैं। सो इससे पहले कि मैं अभी भूल जाऊं कि इसको भी चेंज करना है, इसलिए मैंने फ़ौरन फटाफट सबसे पहले ये काम कर लिया। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट हमने एक क्वेरी पकड़नी है, वो ये है क्वेरी इन इन्वेंट्री क्यू। रिमेंबर ये हमने क्वेरी बनाई थी इन्वेंट्री के लिए, और इसमें एक स्पेसिफिक फील्ड एटीपी, एटीपी क्या है?
वीडियो मैं पॉज करता हूँ, आप वीडियो पॉज करें, सॉरी मैं क्यों करूँ, आप वीडियो पॉज करो और एटीपी क्या है ज़रा मुझे बताओ, कमेंट्स में मुझे बताओ, ठीक है? आ, मैं आपको बताऊंगा नहीं, आपने मुझे कमेंट्स में बताना। अगर आप वाकई इंटरेस्टेड हैं, आप वाकई दिलचस्पी से देख रहे हैं तो मुझे आप ज़रूर बताएंगे कमेंट्स में कि ATP is equal to what. अगर आप ऐसे ही फॉरवर्ड फॉरवर्ड करके देख रहे हैं तो आई एम श्योर आपको पता ही नहीं चलेगा मैंने क्वेश्चन क्या पूछा है। एनीवे लेट्स मूव ऑन। इसमें इस क्वेरी में मैं एक और फील्ड ऐड करने वाला हूँ। वो फील्ड क्या है? वो फील्ड ये है कि हम, आपको अगर याद हो कि हमने जब प्रोडक्ट टेबल बनाया था तो हमने यहाँ पे एक फील्ड ऐड की थी मिनिमम स्टॉक। सो अभी इस फील्ड का इस्तेमाल होगा। शायद आप पहले सोच रहे हैं ये क्यों बनाई इसने, ये इसलिए बनाई थी कि अभी इसका इस्तेमाल करेंगे आउट ऑफ स्टॉक अलर्ट्स के लिए। सो, इसमें मैं ऐड करूंगा ये वाली फील्ड ताकि हम इसको इस्तेमाल कर सकें। प्रोडक्ट टेबल ऑलरेडी है हमारे पास, मैंने सिंपली मिनिमम स्टॉक वाली जो फील्ड है उसको मैंने ऐड कर लिया, ठीक है। अब चलते हैं जी हम इस जो report है इसकी क्वेरी डिजाइनर में। इसको मैंने सेलेक्ट किया, डेटा टैब में गए, product sheet, record source, dot dot dot, और अब हम क्वेरीज में जाएंगे और हम फेच करेंगे क्वेरी जो हमने लेनी है। सो, इसमें से कुछ चंद फील्ड्स हम उठाएंगे, सारी सारी फील्ड नहीं उठाएंगे, जैसे कि प्रोडक्ट आईडी, प्रोडक्ट और मिनिमम स्टॉक उठा लेंगे, एटीपी उठा लेंगे। तो अगर मैं रन करूँ क्वेरी तो आप देख सकते हैं हमें जो फील्ड जो हमें चाहिए, जो डेटा हमें चाहिए, वही हम इसके ऊपर लेके आ रहे हैं। अब मैंने एक एक्सप्रेशन ऐड करना है। एक्सप्रेशन मतलब कि एक कॉलम ऐड करना है जो चेक करेगा, वैलिडेट करेगा कि ATP is equal to और लेस देन मिनिमम स्टॉक। अगर ऐसा है तो फिर वन दे दो, ठीक है, उसमें इंडिकेटर में वन आ जाएगा। कॉलम का नाम इंडिकेटर होगा बाय द वे। और अगर मिनिमम स्टॉक से ज्यादा है एटीपी तो इंडिकेटर जीरो। इंडिकेटर वन का मतलब है कि भाई साहब टेक एक्शन, इंडिकेटर जीरो का मतलब है कि कोई एक्शन की जरूरत नहीं है। सो लेट्स सेव दैट। अब जाते हैं हम इसमें डिजाइन व्यू में और यहाँ पे आके मैं ऐड करता हूँ एक कॉलम कॉल्ड इंडिकेटर, और अब हम इसको एक्सप्रेशन इस पे लिखेंगे इफ इन्वेंट्री क्यू, ठीक है ना, एक्सक्लेमेशन मार्क ए नहीं ATP is less than or equal to inventory queue exclamation mark minimum stock। अगर ऐसा है तो ट्रू पार्ट क्या है, अगर ऐसा है तो आप वन दे दो, otherwise zero. So parenthesis close, check कर लेते हैं आप हम, तो आप देखिए सारे तकरीबन जीरो ही है क्योंकि ओह देयर इज वन आइटम, ये आइटम है थ्री थ्री और इंडिकेटर वन।
ठीक है। सो आप देख सकते हैं कि एक आइटम है जो कि, अ, प्रिंटर इंकजेट, वो आउट ऑफ स्टॉक होने वाला है, तो वो हमें दिखा रहा है। अच्छा, ये इंडिकेटर बजाय इसके 0 और 1 हम इसका स्टेटस भी डिफाइन कर सकते हैं। सो हम डिज़ाइन व्यू में जाते हैं और यहाँ पे आके एक और एक्सप्रेशन क्रिएट करते हैं और उसका नाम होगा स्टेटस, और हम यहाँ पे लिखेंगे इफ, इंडिकेटर इक्वल्स 1, अगर ये ट्रू है तो स्टेटस होना चाहिए नियर आउट ऑफ स्टॉक, ठीक है, अदरवाइज स्टेटस होना चाहिए इन स्टॉक। ऑलराइट, और हम पेरेंथेसिस करेंगे क्लोज और क्लिक करेंगे ओके पे, रन करेंगे तो ये देखें एक ही आइटम है जिसके इंडिकेटर 1 है तो वो बता रहा है नियर आउट ऑफ स्टॉक, ठीक है। सो नाउ हमारे पास इंफॉर्मेशन है। अब हम जाते हैं report के ऊपर और यही सेम इंफॉर्मेशन वहां पे पॉपुलर कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले मैं इसमें एक क्राइटेरिया लगाऊं क्योंकि हमने कोई फायदा नहीं है ना, बाकी आइटम जो इन स्टॉक है उनको तो देखने का फायदा नहीं है, क्योंकि report तो स्पेशली रन कर रहे हैं हम कि, अ, जो स्टॉक आउट होने वाली आइटम्स हैं उनका अलर्ट दो, तो उसके लिए हम क्राइटेरिया लगाएंगे यहाँ पे आके 1 का, ठीक है, इंडिकेटर 1। इंडिकेटर 1 का मतलब क्या है, अगेन वीडियो पॉज करो, कमेंट्स में जाओ और लिख के मुझे बताओ कि इंडिकेटर 1 का क्या मतलब है, ठीक है। ऑलराइट, लेट्स क्लोज दैट। और अब हम जाएंगे, अ, report व्यू में, यहाँ पे ऐड एग्जिस्टिंग फील्ड्स, सब के सब मैं सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ और Access ने अपना काम दिखा दिया। अभी हम वापस जाते हैं। ऑलराइट, सो ये मैं पूरे के पूरे जो आइटम्स हैं इनको मैं करता हूँ सेलेक्ट और मैंने कर दिया फॉन्ट कलरफुल ब्लैक। अब हम जाएंगे ले, लेआउट में और हम इसको कर देंगे टैबुलर, और टैबुलर करने के बाद हम इसका थोड़ा सा फॉर्मेटिंग इसकी कर लेंगे। फॉर एग्जांपल ये है, इसको थोड़ा सा यू नो अलाइन कर लेंगे टुवर्ड्स लेफ्ट, क्योंकि इतनी बड़ी विड्थ इस फील्ड की नहीं चाहिए, तो इसलिए इसको लेफ्ट पे अलाइन कर देंगे। प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का नाम इतना भी, अ, हमें वाइडर नहीं चाहिए, या आप वाइड कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। इफ अगर आपकी प्रोडक्ट्स ऐसी हैं कि जिसका काफ़ी बड़े-बड़े नाम हैं तो आप ज़रूर वाइड करें, वाई नॉट। अच्छा, ये थोड़ी सी फॉर्मेटिंग है, ये कर लें। इंडिकेटर फील्ड हमें नहीं चाहिए बेसिकली, तो इसको हम रिमूव कर देते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास और भी जगह बच गई, तो हम इसको इधर थोड़ा सा और प्रोडक्ट फील्ड को एक्सपैंड कर देते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे आए, यहाँ पे आ गए और हमने यहाँ आ गए, इसको ऐसे कर लिया, इसको यहाँ पे ले आए और अब हमने सेलेक्ट कर लिया पूरे टेक्स्ट बॉक्सेस को। होम टैब में गए, सॉरी फॉर्मेट में गए, शेप आउटलाइन ट्रांसपेरेंट।
और स्क्रॉल टुवर्ड्स राइट, और यहाँ पे आके हमने इसको ऐसे कर दिया, ठीक है। प्रोडक्ट नेम आप और बड़ा कर सकते हैं फील्ड को, और मतलब उसकी विड्थ को बढ़ा सकते हैं, if it's up to you. अब हम इसको एक लाइन ऑब्जेक्ट पकड़ेंगे यहाँ से और हम यहाँ पे इसको पेस्ट करेंगे ताकि हमारे पास अगर मल्टीपल रिकॉर्ड है तो हर लाइन उसमें शो होनी चाहिए, लाइन शो होनी चाहिए हर रिकॉर्ड के सेंटर में। बेसिकली मैं ये कहना चाह रहा था। ये मुझे बहुत वियर्ड लगता है, तो इसको हम थोड़ा सा स्पेस आउट कर देते हैं। ऑलराइट, दैट्स अ चैलेंज। इसमें जाता हूँ मैं प्रॉपर्टी शीट और यहाँ पे करते हैं हम टॉप है 0.2083, सो इसको कर लेते हैं 0.23, थोड़ा सा और नीचे हो जाएगा। एनीवे, सो आपको पता चल तो गया है मैं क्या करना चाह रहा हूँ। अब हम report रन करते हैं और देखते हैं कि कितनी आइटम्स आउट ऑफ स्टॉक है। सो एक ही आइटम आउट ऑफ स्टॉक है, मिनिमम स्टॉक 3, ATP 3। देखिए आप फॉर्मेटिंग थोड़ी सी वियर्ड लग रही है ना, आ, कुछ ज़्यादा अच्छी report नहीं लग रही। So let's go to design view और इसको हम सेलेक्ट करते हैं और इसको लेके आते हैं मिडल में। मिनिमम स्टॉक ATP ये भी हम मिडल में ले आते हैं। ऑलराइट, और ये जो है पूरा का पूरा हम इसको करते हैं बोल्ड, और अब हम चेक करते हैं दोबारा, और ये हमारे पास थोड़ी सी शक्ल इसकी नजर आई है। अच्छा, स्टेटस जो है ना उसको थोड़ा सा देखें, नियर आउट ऑफ, थोड़ा सा वर्ड्स जो है ना वो हाइड हो रहे हैं। So let's make status bigger. यहाँ से इसको हम, हमारे पास स्पेस भी है, सो हम इसको थोड़ा सा एक्सपैंड कर लेते हैं। तो नहीं भाई, इतना एक्सपैंड नहीं, ये ऑलराइट। हम जाते हैं report व्यू और ये हमारे पास आ गई report व्यू। राइट, तो ये हमारे पास आउट ऑफ स्टॉक अलर्ट आ गया। अब इसका एक बटन होगा report सेंटर में, उस बटन को क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये report आ जाएगी। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि जब आप लॉग ऑन करें और ये अलर्ट ऑटोमेटिकली ऊपर पॉप अप हो जाना चाहिए, ऐसा भी हो सकता है। सो आप बहुत सारे तरीकों से इसको एम्बेड कर सकते हैं अपनी एप्लीकेशन में। पॉइंट इज कि आपने ये डेवलप करना है ऐसा मैकेनिज्म जो यूजर को बताए कि भाई साहब ये आइटम्स हैं, ये आउट ऑफ स्टॉक होने वाली हैं, तो जल्दी जल्दी इनको ऑर्डर कर लो ताकि आपका आउट ऑफ स्टॉक नहीं आइटम हो। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट report है और inventory management में स्पेशली लोगों को ये report चाहिए होती है। ठीक है, एक report तो होगी कंप्लीट। अब दूसरी report हम बनाएंगे डेली सेल की, तो चले उसको हम बना लेते हैं जल्दी जल्दी। इसी को report को मैं कॉपी करता हूँ और मैं करता हूँ पेस्ट और इसका नाम रखते हैं डेली सेल। ठीक है, राइट क्लिक करते हैं इस report पे और जाते हैं डिज़ाइन व्यू में, सबको सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे बनाते हैं डेली सेल।
report, something like that. So ताकि आपको एक हेडर मिल जाए, और हेडर्स यूजुअली अच्छे ही होते हैं, report को अच्छा, एक तो अच्छा उसकी लुक अच्छी बन जाती है, और सेकेंडली आपको पता चल जाता है कि report है क्या। So people who wants to read they can read कि क्या report है। ऑलराइट, अभी नेक्स्ट हम करते हैं कि इसको हमने जो रिकॉर्ड सोर्स है उसको लेके आना है। सो, हम जाते हैं डॉट डॉट डॉट। अच्छा, एक और बात मैंने चीज़ नोटिस की है, ये डेली से इसका कैप्शन चेंज कर लेते हैं। डेटा टैब में के record source dot dot dot, और यहाँ पे आगे लिंक्स, और यहाँ पे हम दो टेबल को उठाएंगे, सेल, सेल डिटेल, अच्छा तीन टेबल्स को, प्रोडक्ट, ठीक है। अच्छा जी, ऑर्डर आईडी, सेल आईडी, फिर उसके बाद प्रोडक्ट का नाम किधर है भाई, प्रोडक्ट, और अब हम अम, इनको ऐड करते हैं सेलिंग प्राइस, क्वांटिटी, और सेलिंग प्राइस हम रहने देते हैं, ठीक है। कितनी क्वांटिटी में सेल की है, ग्रॉस प्राइस क्या है, टैक्स क्या है, टोटल प्राइस क्या है। इसको हम रन करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारे पास ये क्वेरी आ गई। इसको हम कर देते हैं क्लोज। अब हम जाते हैं report व्यू में, और यहाँ पे report डिज़ाइन में, सॉरी, यहाँ पे आके हम पूरे फील्ड्स को सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप और Access में अपने काम दिखा दिया। हम दोबारा इधर आते हैं, सेल्स डेट जो है इसको हम उठा के इधर लेके आते हैं, बाद में इसका फॉर्मेटिंग करेंगे। अभी जो हमने सारे सेलेक्ट किए इसको और इनका जो कलर है वो फुल ब्लैक कर दिया। अब हम गए लेआउट में और इनको कर दिया टैबुलर, ठीक है। और इसको हम थोड़ा सा नीचे ले आएंगे, इसको हम थोड़ा सा एक्सपेंड करेंगे पेज हेडर को, और ये मैंने जो लेबल्स हैं इनको सेलेक्ट किया और हम इनको थोड़ा सा नीचे ले आएंगे इधर। ऑलराइट, फिर हमने इनको सेलेक्ट किया और अब हम इनको थोड़ा सा, कम ऑन यार, ये जो लैपटॉप पे है ना माउस, ये कोई भाई बहुत ही क्या बोलूँ मैं। <laughs> ऑलराइट, अब हम आगे इधर और यहाँ पे आके हमने क्या करना है कि थोड़ी सी हम आ, इसकी मज़ीद फॉर्मेटिंग कर लेते हैं ताकि report थोड़ी सी अच्छी लगे। Gross price, tax, total price, okay. अब हम जो ऑर्डर आईडी है इसको, इतना बड़ा ऑर्डर आईडी, इतनी विड्थ नहीं चाहिए ऑर्डर आईडी की, सो हम इसकी कर लेते हैं चेंज।
ओह गॉड, <laughs> ये मैं बैठा हूँ गाड़ी में एक्चुअली, सो मैं गाड़ी में बैठ के report बना रहा हूँ। सो मेरे पास माउस नहीं है, so that's why I am struggling very very big time, क्योंकि आई एम मुझे हैबिट है माउस की। एनीवे, सो हमने ये सेलेक्ट किया, होम टैब में गए, मिडल में किया, और क्वांटिटी फील्ड इतनी अ, उसकी विड्थ नहीं चाहिए, so let's reduce the width. Property sheet में जाता हूँ, फॉर्मेट, और कोई फ़र्क नहीं पड़ा, अब पड़ेगा फ़र्क नहीं। ओए यार मैं हाइट चेंज कर रहा हूँ, सॉरी, विड्थ नो 0.6, अब बेहतर है, थोड़ी सी ज़्यादा हो गई, 0.7। Anyway you got the idea right, आप एडजस्ट कर लेना, मैंने आपको सिर्फ बताना होता है, आइडिया देना होता है, बाकी आपने काम करना है। Okay, so let's select them all, और उसकी रीज़न ये है कि हम इसका जो फॉर्मेट है, शेप आउटलाइन, उसको उसको कर देते हैं ट्रांसपेरेंट। अब हम एक लाइन पकड़ते हैं और वो लाइन यहाँ पे हम लगाते हैं, ऑलराइट, ताकि हर रिकॉर्ड के सेंटर में एक लाइन हो। और यहाँ पे आके इसको हम करते हैं डिलीट। ये जो सेल्स डेट है इसको उठा के इधर ले आते हैं टेक्स्ट बॉक्स को, यहाँ पे आते हैं, इसको टूवर्ड्स हम कर देते हैं लेफ्ट, इसको फुल ब्लैक का जो फॉन्ट साइज है 16 में भी बोल्ड भी कर देते हैं। ऑलराइट, ओके, सो ये हो गया जी हमारे पास, ये आ गई हमारे पास इंफॉर्मेशन। इसको कर लेते हैं बोल्ड और इसको करते हैं रन। देयर यू गो, देखा। अच्छा, फॉर्मेटिंग अभी कुछ है, फॉर एग्जांपल इसकी जो आउटलाइन है उसको हमने ख़त्म करना है, ऑर्डर आईडी को हम लेफ्ट में या सेंटर में कर देंगे, और टोटल यहाँ पे करना है report का। So let's go and do that. पहले हम इसको सही कर लेते हैं, शेप आउटलाइन, और हम ट्रांसपेरेंट कर लेते हैं, ऑर्डर आईडी को सेंटर में कर देते हैं, और report डिज़ाइन में जाते हैं तो यहाँ पे आके, नहीं यहाँ पे नहीं, एक्चुअली सॉर्ट करना है, बिल्कुल सॉर्ट करना है, ऑर्डर आईडी सॉर्ट करना है, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि ऑर्डर आईडी जो है वो ऑर्डर में शो हो, यानी कि पहला दूसरा तीसरा चौथा इस तरह। अब हम जाएंगे क्वांटिटी और इसको हम करेंगे सम, ग्रोस प्राइस इसको भी हम करेंगे सम, टैक्स इसको भी हम करेंगे सम, टोटल प्राइस इसको भी हम करेंगे सम। ओके, इसको हम थोड़ा सा इसकी हाइट इंक्रीज कर देते हैं और ये जो ऊपर ग्रेश लाइन है इसको ख़त्म कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे आके हम इसको कर देते हैं ट्रांसपेरेंट और इसको कर देते हैं बोल्ड।
ऑलराइट, ये हो गया। इसको कर लेते हैं सेव। अब हम report देखते हैं तो इट शुड लुक ओके। ठीक है, हमारे पास डेट आ गई, डेली सेल report, और ऑर्डर आईडी जो है वो आप देख सकते हैं सीक्वेंस में आ रहे हैं, और टोटल भी हमारे पास आ गया। अब लास्ट काम जो करना है उसका, ये gross price, total price, tax, इनको हमने स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लेके आना है ताकि ये दिखने में भी थोड़े प्रोफेशनल लगे। So format standard decimal points 1। Alright, I think we are done, we are done, yes we are done. अब हमने डन का मतलब है कि report बन गई है। इसको हम चलते हैं डिज़ाइन भी में लेके जाते हैं और हम जाते हैं डैशबोर्ड। यहाँ पे एक ऐसा मैकेनिज्म, यानी कि कहीं पे हम टेक्स्ट बॉक्स लेके आते हैं, मे बी यहाँ पे एक टेक्स्ट बॉक्स और बटन हो जिसको हम क्लिक करें डेट देके और वो report रन हो जाए। So let's go and do that. Report center हम बनाएंगे बाद में और उसमें हम, आ, ये सारे काम करेंगे। अभी फ़िलहाल मैंने ये किया कॉपी और मैंने किया पेस्ट, और इसको उठा के हम इधर ले आए और इसको हम थोड़ा सा, आ, चेंज करेंगे, यानी कि for example T X T date, इसका ये नाम दे देंगे। इसको काफ़ी विड्थ है इसकी कम कर लेते हैं और इसका जो फॉर्मेट है इसको हम कर लेते हैं शॉर्ट डेट, ताकि हमें डेट पिकर भी मिल जाए। आम, इधर हम लिखेंगे provide date to run report, something like that. ठीक है, अब इनको उठाते हैं हम और इनको लेके आते हैं इधर। ऑलराइट, को हम इधर ले आते हैं, इसको थोड़ा सा और एक्सपेंड कर लेते हैं। There you go. चलिए जी, अब लास्ट काम हमने ये करना है कि इस क्वेरी, इस क्वेरी के जो, अम, बैकएंड है, क्वेरी डिजाइनर है, इस report का क्वेरी डिजाइनर, उसमें जाके हमने इसका क्राइटेरिया देना है forms exclamation mark, uh, dashboard exclamation mark txt date. There you go. Save कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और इसके चलते हैं फॉर्म व्यू में। यहाँ पे हम चूज करेंगे report date. So for example 28 April, search. Oh, right. कैसे होगी report रन भाई जब हम कोड नहीं दिया report ओपन करने के लिए? रन report, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं लाइक दिस। सो यहाँ पे आते हैं, इसका फायदा नहीं है क्योंकि हम ये टेम्परेरीली बिल्ड कर रहे हैं। सो नो, नॉट इम्प्रेशन और expression, I always say impression. अच्छा जी, अब हम report ओपन कर रहे हैं, do C M D dot open report.
और report का नाम क्या है, डेली सेल कॉमा, और हम इसको report व्यू में ओपन करेंगे। अब हमारी जो report है वो ओपन हो जानी चाहिए। सो 28 अप्रैल रन report, कुछ नहीं सेल हुआ। 29 अप्रैल, how about that, या 29 भाई, हाँ interesting. So let's go to sales, किधर है भाई सेल्स, सेल्स ऑर्डर 27 अप्रैल को हुआ है जी सेल, और फिर सेकंड मई, फिफ्थ मई एंड या फोर्थ मई, सॉरी सेकंड मई, फोर्थ मई, फोर्थ मई। लेकिन प्रॉब्लम यह है, देखिए यहाँ पे डेट, मंथ और ईयर दिखा रहा है, लेकिन जब हम, अ, यहाँ पे सेलेक्ट करें तो मंथ, डेट और ईयर दिखा रहा है, तो दैट्स वियर्ड, इसलिए report रन नहीं होगी। अब फॉर एग्जांपल मैं 27 भी कर लेता हूँ, 27 अप्रैल, तो रन करते हैं report, ओए आ गई, इंटरेस्टिंग। <laughs> ओके, आई थॉट 27 की अप्रैल की report, क्योंकि फॉर्मेटिंग थोड़ी सी चेंज है ना, so it may not run, ये सेम है फॉर्मेटिंग। हाँ देखें यहाँ पे 27 अप्रैल की फॉर्मेटिंग वो दिखा रहा है। अच्छा अब अगर हम जाते हैं इधर, चूज करते हैं सेकेंड मई की, सेकेंड मई है ना, let's run the report, और सॉरी सेकंड मई, यस, और रन report. देखिए अब अब शो नहीं कर रहा क्योंकि उसका फॉर्मेटिंग डिफरेंट है। सो दैट मीन्स अगर फॉर्मेटिंग डेट की डिफरेंट होगी तो वो report रन नहीं होगी। तो इस report को, इसकी जो फॉर्मेटिंग है उसको हमें चेंज करना पड़ेगा। सो अब अगर मैं इस तरह डेट लिखता हूँ, report रन करता हूँ, तो हमें डेटा आएगा। लेकिन पॉइंट इसके report रन हो रही है, दैट्स द मेन पॉइंट। ये तो हमने टेम्परेरी टेक्स्ट बॉक्स बनाया ना, तो इसको जब हम, अ, प्रॉपर इसकी टेक्स्ट बॉक्स हम बनाएंगे जो प्रॉपर report सेंटर में, तब हम डेट फॉर्मेटिंग करेंगे। लेकिन मेरा मकसद इस रिप-, आज की वीडियो दिखाने का ये है कि, अ, आप डेली की जो सेल report है वो रन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितनी आपकी सेल हुई है। So for example, uh, you know third मई की देख लेते हैं। थर्ड मई की कुछ भी नहीं है। अ, कौन सी डेट की हुई है, फोर्थ मई की हुई है। सो लेट्स से फोर्थ मई, और report रन करते हैं। ये फोर्थ मई की हुई है। दो ऑर्डर क्रिएट हुए हैं, ऑर्डर नंबर 3, ऑर्डर नंबर 4। देखिए आप सीक्वेंस में आ रहे हैं ना, और उसकी प्राइस भी कितनी टोटल सेल हुई है हमारी, कितना रेवेन्यू हुआ है किस डेट को। सो ये थी आज की वीडियो में आपको दिखाना चाह रहा था कि reports कैसे बना सकते हैं। मुझे Access की report बहुत पसंद है। उसकी रीज़न ये है कि आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, इट लुक्स ब्यूटीफुल ऑल्सो, आप प्रिंट आउट कर सकते हो, ईमेल सेंड कर सकते हो, पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हो, एक्सेल में एक्सपोर्ट कर सकते हो। सो बहुत काम कर सकते हो आप, अ, इस, इस Access की report में। दूसरे जो आईडीज हैं, मसलन, अ, Visual Studio, Visual Studio is brilliant, there is no doubt about it, अ, क्योंकि थिंक वो मोस्ट फेमस, अ, आईडी बन चुका है, लेकिन उसमें भी इस तरह की आप report डिज़ाइन नहीं, ब्यूटीफुल report डिज़ाइन नहीं कर सकते आप। हाँ, वो आईडी ब्रिलियंट है, मैंने इसलिए कहा क्योंकि उससे आप दूसरी लैंग्वेजेस से report रन कर सकते, अ, सॉरी कोड लिख सकते हो, etcetera etcetera. But anyway coming back to Access, तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपकी वीडियो पसंद आई तो ज़रूर मुझे, अ, कमेंट्स में बताएं, Like करें, दूसरों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को अगर अभी तक नहीं किया तो बेल का आइकन हिट करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ। Thank you very much, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक बाय बाय।